गॉर्मिट के आदम है हम लोग अच्छा आईये मिस्टर दिक्षित का नाम तो आपने बाहर नेम प्लेट पर पढ़ लिया होगा मैं उनके पत्नी हु भाग्य लक्षमी यह हमारी बेटी है विद्या और एक बेटा है विक्रम और कोई नहीं है बस हम इतने ही है घर के बाकी ल मुस्तफा क्यों बहुत जल्दी में होगा है लोग अम्मा एक नाम बताना भूल गई मैं भी इसी कुन्बे का हूँ इसी फैमिली का हूँ मुस्तफा जामने जामने इसे अंदर लेजा इन्हें मैं सही नाम पता बताता हूँ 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 शरु हूँ जामने जामने लोग अजाँ वको व्रूँ मताता हूं तुझा है क्या कि आ使 आ flashes को नोट तख दुझा है कर दो झां सकिंदाति है झाल झाल कौन थे वो लोग, मेरी बच्ची को क्यो लेके जा रहे थे ये सब तुमारी वज़े से हो रहा है, जब सब तुम इस गर में आयो हमारा जीना धुबर हो गया है ठीक है तुम्हें चलता हूँ जाओ, चले जाओ, मगर इतना बता के जाओ के कौन थे वो लोग तुम्हें अपने पवित्व खुरान की कसम कसम ही दिये तु सुन लो, वो विपीन के लोग थें क्या बिगाड़ा है मेरी बेटी ने उसका मुन्नी अंदर जाओ जाओ विपीन मुन्नी के साथ रिष्टा कयम करना चाहता थे क्याओ? शादी का नहीं, एक रात का जिसम का सौधा माफ कर अमा, ये बात मुझे साफ साफ कहनी पड़ी अमा वो भेड़िया मुन्नी की इजजत के साथ खिलवाड करना चाहता था इसलिए तुम्हारे न चाहने पर भी मैं इस घर में पड़ा रहा ताकि इस घर के आब रूबर करार रहे तुम्हारी और विपिन की बाते मेंने साफ साफ सुन ली थी मुस्तफा तो फिर मुझसे क्यों चुपाई हमने भी एक बात चुपाई थी ममा इन्होंने आकर हॉस्पिटल का बिल भी दिया था और डाड़ी की जमानत भी करवाई थी मुझे पताया क्यों नहीं किये खुट विद्या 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 चल दे दावर लेकर आ कोई जरूरत नहीं मामुली खावाया अम्मा मुझे माफ कर दो मस्तफा मैने तुम्हें गलत समझा तुम अपना खून बहाकर मेरे घर की इज़त बचाते रहे और मैं नफरत करती रही तुमसे अम्मा तेरी नफरत में भी प्यार था जिसकी मुझे तलाश थी इन जखमों से तो बहुत पुराना रिष्टा है लेकिन इस परिवाद से मिला हुआ प्यार मेरे लिए नहीं चल पिटा तुम क्यों रो रही हो हाँ चलो रोलो क्योंकि आज के बाद इस गर में कोई रोएगा नहीं ले तेरा भी नमक्खा है तु जहां चाहती है वही तेरी शादी होगी भाईया यह बच्चे एक दुसरे से बहुत प्यार करते हैं इस मेने की बिस्तारिक बहुत मुबारक है उस दिन शादी हो जाए तो देखो मैं अरू का बाप हूँ इसकी शादी कब कैसे और कहा करनी है इसके लिए मुझे किसी की सलहा की जरूरत नहीं आए बिलकुल बिलकुल आप लड़के के बाप है तो मैं लड़के का भाई हूँ यह भूली है मुस्तफा और भाई क्यों आपका इतराज है मुस्तफा बाई मैं शादी करने के लिए तैयार को इस बाई एलेक्शन की एहमियत को आप समझे अगर हम यह एलेक्शन हार गए तो हमारी सरकार गिर जाएगी पार्टी का नामनुशान खत्म हो जाएगा अपोजेशन वाले तरह तरह के आप भी रुपय की फिक्र मत कीजिए ब्लैंक चेक देने के लिए तैयार हूं मैं इंट का जवाब पत्तर से दीजिए लेकिन किसी भी कीमत पर खुदा के लिए इस एलेक्शन को जीत किए आप फिकर मत केजिए एक आदमी है जो ये ओपोजेशन की एंट से एंट बजा सकता है बुलेट का जवाब से दे सकता है वह है मुस्तफा याँख! त hebड करते हैं of आख भेर! खिलूँगा! Assalam Hail этого मालूम था अब जरूर आयंगे! थोड़ी देर होगे आईए!! अमा यह है अब्बा जिनोंने मुझे पाल पोस कर बढ़ा किया अब्बा यह है मेरा नया परिवार नमस्ती कुछ अकेले में बात करनी थी मैं आपके लिए कौफी लाती हूं नए उसके कोई जरुदत ने अमा अब्बा मुझे अकेले में कुछ बात करना चाहते हैं कहीया,甭बा मुस्तफ़ा, मुझे तुम्हारी मदद की जरुरत है मुझे किसी भी हालत में उन लोगों के बाई-एलेक्शन जिताना है इतना तो मैं समझता हूं, अभबा तो फिर ये क्यूँ नहीं समझता ही, तेरे अभबा को तेरी जरुर्रत है मुस्तफा में तेरे सिवा किसी और पर परोसा नहीं कर सकता इस दंगे पसाद में मेरी जान भी जा सकती है इसके बदले में मुझे क्या मिलेगा मुस्तफा अपने अब्बा से सौधे बाजी करेगा अब्बा से नहीं लेकिन आपके उपर जो बैठे हैं उनको तो कीमत चुकानी पड़ेगी आपने ही कहा था इस धंगे में जजबात की कोई कीमत नहीं तू नहीं मांगता तू भी मिल जाता बोल क्या चाहिए दिक्षित की नौकरी बच्चे के लिए एड्मिशन बच्चे की शादी के लिए पैसे इस परिवार की हिफाज़द बस और कुछ नहीं बड़ा जजबा दी हो गए मुस्तफा जब से देख रहा हूँ परिवार की बात कर रहा है मिल जाएगा लेकिन काम पूरा होने के बाद अबबा का हर लबस राखो पर काम हो गया समझो चाहे मुस्तफा की जान को ने चली जाए अरे मरे तिरे दुश्मन सरकार अबबा को पैसे दे रही है अपोजिशन हमें पैसे खिला रही है अपनी तो पांचों उंगल्यागी में है और सर जलती हुई कड़ाई में होगा क्योंकि अबबा का कमांडर गुलाम मुस्तफा है अपोजिशन की हारिया जीत से मुझे कोई वास्ता नहीं मुझे मेरे बेटे के खुन का बदला लेना है इस इलेक्शन के धानले में मुस्तफा को खतम करना है मेरा एक ही मकसद है मेरे बेटे के माथे पर मुन्नी यह तुम्हारी चुड़ी जाम मानेगिर भी रखी थी और यह कुछ यादे हैं अपनी शादी में जरूर पहन लेना जिस शादी के लिए आप अपनी जान जोखिम में डाल रहे हो मुझे ऐसी शादी नहीं कनी भीया मुझे भी ऐसी इंजिनिरिंग की सीट नहीं चाहिए उस्ताद मुस्तफा, तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं तुम कहीं नहीं जाओगे मुस्तफा, जिस बुराई के रास्ते को तुम छोड़ चुके हो तो बारह हम तुम्हें वहाँ जाने नहीं देंगे तेरा शुकर है खुदा, मैं तो लावारिस था लेकिन मेरे मनने के बाद मेरी लाश लावारिस नहीं होगी, कोई तो है मेरे जनाजे को कंदा देने वाला जी, ऐसी अशुब बाते नहीं करते बेठा अम्मा अल्ला ने मुझे मेरे लिए आसुबाहने मला घर दिया है, हर पल मैं इसे खुछ देखना चाहता हूँ मुझे तो जाना ही होगा जाने से पहले तेरे हाथ की एक कॉफी मिल सकती है अपले दयानन ये वादा है, तुम्हानी नोकरी तुम्हें वापस मिल जाएगी बिक्रम, तुम्हारे आडमिशन पक्की समझो दिल लगा के पढ़ाई करना, मुन्नी के शादी में कोई कमी नहीं होगी बोलो मालकेन, मालकेन मुस्तफा श्युक्रिया बिक्रिया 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 खड़ झाद है झाल कर झाल को खड़ थाग्छ हाईश नहाँ फोड़ खला कर थाव्छ खड़ खाप प्स झाल कर थाद खाभ झाल प्सक्थ्सू अब मुझे क्या करना है मुस्तफा भाई कभी तो अपने दिमाग से काम कर सुदामा हमेशा मुझे क्या करना है मुस्तफा भाई इस गर को तुम्हारी जरूरत है इस गर की हिफाज़त और शादी का इंतिजाम तुम्हारी जिम्मेदार है मुस्तफा वाई, मुझे आंधी आने की आर्ट सुनाई दे रही है आंधी नहीं आएगी सुदामा हाँ, थोड़ी हवाँ जरूर तेज होगी, कुछ धूल उड़ेगी, कुछ सुखे पत्ते गिरेंगे बिखरेंगे इधर उदर पर जो पेड मजबूत है उसे जर से उखार फैंकने की तागत उस हवाँ के चुके में नहीं होगी, फिकर मत करें